राधे राधे दोस्तों, मैं आचार्य पंडित गंगाधर शास्त्री यूट्यूब चैनल ज्योतिष गंगा में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बहुत महत्वपूर्ण बातें बताता हूं और मैं अभी भी आपको बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को पूर्ण रूप से अवश्य देखिए, नहीं तो बहुत ही आवश्यक बात आपकी छूट जाएगी, आप जानकारी प्राप्त नहीं कर सकेंगे। इसलिए पूरे वीडियो को आप अवश्य देखें। आज मैं आपको बताऊंगा काकिणी विचार के विषय में। काकिणी किसे कहा जाता है कि आप जिस शहर या गांव में बस रहे हैं, जहां अपना मकान बना रहे हैं, वह गांव या शहर आपके लिए लाभदायक है या नहीं है। उस गांव या शहर में बसने के बाद आपको कष्ट होगा, दुख होगा या आप सुखी रहेंगे, इसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए काकिणी विचार किया जाता है। तो काकिणी विचार क्या किया जाता है? काकिणी किसे कहते हैं कि स्ववर्गं द्विगुणं कृत्वा परवर्गेन योजयेत अष्टभिस्तु हरेद भागं योधिकः स ऋणी भवेत्। अपने वर्ग संख्या को दुगुना करके गांव या शहर की वर्ग संख्या को उसमें जोड़ दें और आठ से भाग दें, जो शेष बचता है वही होता है काकिणी। तो आपको करना क्या है उसके विषय में मैं बताता हूं कि वर्ग किसे कहते हैं, उसे सर्वप्रथम आप अवश्य जान लें कि वर्ग आपके नाम को वर्ग कहा जाता है। किस वर्ग में आपका नाम है और किस वर्ग में गांव या शहर का नाम है। तो वर्ग आठ होते हैं, जैसे य, तो इसमें य, या, ई ई, उ उ सब आ जाएगा। अवर्ग, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग और अंतुष्य वर्ग और तालव्य वर्ग वर्ग, ये आठ प्रकार के वर्ग होते हैं और इन्हीं आठों प्रकार के वर्ग के अंदर ही किसी का भी नाम होता है। गांव शहर का भी नाम होता है इसी आठ वर्गों के अंदर, और मनुष्य का भी नाम इसी आठ वर्गों के अंदर होता है। किसी भी चीज़ का नाम इसी आठ वर्गों के अंदर ही होता है। तो अब वर्ग की संख्या कितनी है, आप अपना नाम निकाल सकते हैं किस वर्ग में है। जैसे अ वर्ग में आ गया, क वर्ग में आ गया क ख ग घ, च वर्ग में आ गया च छ ज झ, ट वर्ग में आ गया ट ठ ड ढ ण, त वर्ग में आ गया त थ द ध न, प वर्ग में आ गया प फ ब भ म, और अंतुष्य वर्ग में आ जाएगा य र ल व, और तालव्य श वर्ग में आ जाएगा श स श क्ष त्र ज्ञ।
इन्हीं वर्गों के अंतर्गत किसी का भी नाम होता है। तो अब वर्ग की संख्या में बता देता हूं किस वर्ग की क्या संख्या है। तो अवर्ग की संख्या है आठ, कवर्ग की संख्या है पाँच, चवर्ग की संख्या है छः, टवर्ग की संख्या है चार, तवर्ग की संख्या है सात, पवर्ग की संख्या है एक और अंतुष्य वर्ग की संख्या है तीन और तालव्य वर्ग की संख्या है दो। अब आपको करना क्या है कि अपने नाम के वर्ग की संख्या को दुगुना कर दें और जिस शहर या गांव में आप बस रहे हैं वो उसका नाम जिस वर्ग में हो उस संख्या को आप उसमें दुगुना किया हुआ में जोड़ दें। जोड़ देने के बाद उसको आठ से आप भागा दें, जो उसमें कुछ शेष रहेगा। अब आपको क्या करना है, उस शहर या गांव के वर्ग संख्या जिस जो नाम है उस वर्ग की संख्या को दुगुना कर दें और अपने नाम के वर्ग की संख्या को आप उसमें जोड़ दें और आठ से भागा दे दें। अब दो जगह किया आपने तो दो जगह शेष रहा। शेष जो बचता है उसमें से जो जिसकी जिसका शेष ही अधिक हो, मान लीजिए आपका शेष अधिक हो गया, तो जैसे विनोद कुमार को बसना हो सारनाथ में, विनोद कुमार को सारनाथ में बसना हो तो विनोद कहाँ आया? यवर्ग में। तो यवर्ग की संख्या कितनी है? तीन है, तो उसको दो से गुना किया, तीन तीन दुगुना छः। और सारनाथ की संख्या क्या है? सवर्ग में आ रहा है तो उसकी है दो, तो उसको दो से जोड़ दिया, दो उसमें जोड़ दिया और उसको आठ से भागा दिया, तो हुआ छः और दो आठ, आठ से पूर्ण रूप से कट गया, कट गया तो इसका मतलब है कि उसका शेष रहा आठ। और अब सारनाथ जो है वह सवर्ग में है, इसलिए सवर्ग की संख्या है दो, तो उसको दुगुना किया तो दो दुगुना चार। और अपने वर्ग जो है विनोद है वह यवर्ग में है, इसलिए उसकी संख्या है तीन, तो चार और तीन सात, सात अब आठ से कटेगा नहीं, इसलिए उसका शेष सात ही बचा। तो अपने नाम की संख्या से आठ शेष बचता है और गांव के नाम की संख्या से सात शेष बचता है, तो आठ शेष विनोद के नाम से बच जाता है। इसलिए सारनाथ में विनोद को बसना अच्छा नहीं है, क्योंकि उनकी काकिणी अधिक है।
और गांव की kakini की संख्या कम है। इसलिए अगर विनोद जी सारनाथ में बसेंगे तो उनको वहाँ घाटा होगा, वहाँ कष्ट होगा। अब आइए मैं आपको इसका निराकरण बताता हूँ कि मान लीजिए आपको कहीं और ज़मीन ना हो, आपको वहाँ बसना आवश्यक हो, तो आप अपने घर के किसी भी सदस्य के नाम से देख सकते हैं, जिसके नाम से वह सेट हो जाए उसी को आप मान लें, क्योंकि आपके घर के जो भी सदस्य हैं सबका सहयोग रहता है कहीं भी जहाँ रहते हैं वहाँ, और सबका भाग्य काम करता है। इसलिए आपके घर में आपके नाम से नहीं हो तो अपन, आप अपनी पत्नी के नाम से देखें, पत्नी के, के नाम से भी नहीं हो तो अपने बच्चों के नाम से देखें, बच्चों के नाम से भी नहीं हो तो अपने माँ पिताजी के नाम से देखें। तो यह इसका निराकरण है। किसी की भी, के भी नाम से आपके घर के जो भी सदस्य हैं उनके किसी के भी नाम से अगर सेट कर जाता हो तो वह आपके लिए उत्तम होगा। तो दोस्तों, kakini विचार यही है और इसकी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं आसानी से। तो आइए आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। राधे राधे दोस्तों।